biology के क्वेश्चंस कर रहे थे 1995 का लिया था और जो क्वेश्चन अभी अपन करने वाले हैं वो 1996 के। सबसे पहला क्वेश्चन देखो यहाँ पे क्या है। Of the four landmark in medical history given below which one of the following was first to take. सबसे पहले कौन सी हुई थी? तो हमें सबको पता है कि सबसे पहले जो हुई थी वो प्लास्टिक सर्जरी हुई थी, जो किसने करी थी? सुश्रुत ने करी थी अराउंड 600 बीसी, 600, 600 बीसी के अराउंड हुई थी, सुश्रुत द्वारा करी गई थी सुश्रुत संहिता में, संहिता के अंदर, ठीक है। तो प्लास्टिक सर्जरी सबसे पहले हुई थी और उसके बारे में मतलब प्लास्टिक सर्जरी राइनोप्लास्टी करी थी नाक की। फिर ये पता चल गया था कि अ, हमारे मतलब इतने पुराने टाइम के अंदर भी प्लास्टिक सर्जरी हमारी जो मेडिसिन वगैरह थी वो इतने एडवांस लेवल पे थी कि हम प्लास्टिक सर्जरी भी कर सकते थे। अब यहाँ पे देखो ऑर्गन टेस्ट ट्यूब बेबी और बाईपास सर्जरी कब कब हुई है, तो मैं इसका बता देती हूँ आप लोगों को आंसर। वैसे ये हिस्ट्री से भी क्वेश्चन रिलेटेड है, लेकिन जो ऑर्गन ट्रांसप्लांट हुआ था ना वो सबसे पहला केस हुआ था 1959 के अंदर, अ, जोसेफ ई मुरे ने, जोसेफ, जोसेफ ई मुरे, ठीक है। फिर जब टेस्ट ट्यूब बेबी की बात करते हैं ना, तो टेस्ट ट्यूब बेबी हुई थी 1978 के अंदर, 1978 के अंदर इसको करी थी Louise Joy, Louise Joy Brown. और बाईपास सर्जरी, बाईपास सर्जरी हुई थी हमारे पास मतलब 1960 के अंदर, और इसको करा था, पब्लिश करी थी 1961 में रॉबर्ट गोइट्स, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। ध्यान तो क्या रखनी है, ये क्वेश्चन बेसिकली हिस्ट्री को चेक करने के लिए था। According to the, according to the World Health Organization, disease which cause the death of the largest number of the people today. ये 1996 का क्वेश्चन है, तो वहाँ पे डब्ल्यू एच ओ की कोई रिपोर्ट आई होगी रिसेंटली और उसने बताया होगा कि ये डिसीज सबसे ज़्यादा, अ, डेथ कॉज करती है, तो उसका आंसर है ट्यूबरक्लोसिस, ठीक है। ट्यूबरक्लोसिस को 1996 में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट ने घोषित करा था कि इससे सबसे ज़्यादा डेथ होती है। वो है कौन सी डिसीज? ट्यूबरक्लोसिस। ट्यूबरक्लोसिस किससे होती है? माइको बैक्टीरियम, बैक्टीरियल डिसीज है, ठीक है, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, ट्यूबरक्लोसिस, ठीक है। अ, इंडिया ने एक टारगेट भी रखा है, मुझे ये कमेंट में लिख के बताना कि कब तक का टारगेट है कि इंडिया से टीबी को एकदम खत्म करना है। The nutrition deficiency condition that needs to be given top priority for the remedial action in India today is. Nutrition deficiency की कंडीशन है जिसके अंदर इंडिया को टॉप, इंडिया जो है वो टॉप प्रायोरिटी दे रहा है उसको रेमेडियल मतलब उसे हटाने के लिए। तो स्कर्वी है, स्कर्वी किससे होती है? विटामिन सी से, ये सबको पता है ना, ठीक है। फिर रिकेट्स किससे होती है? रिकेट्स होती है विटामिन डी से स्किन के अंदर। फिर पेलिग्रा ये होती है विटामिन नाइस, अरे ये क्या हो गया, N I A C I N यानी कि विटामिन बी थ्री। फिर जेरोफाइथेल्मिया होती है विटामिन ए से।
और न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी के अंदर उस टाइम पर जो कंडीशन सब दी गई थी कि इस चीज़ को रिमूव करना है, जो पुअर चिल्ड्रंस होते हैं उनके अंदर ये ज़्यादा देखी जाती थी उस टाइम पे, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा सी। वैसे तो उस टाइम पे के अकॉर्डिंग हमें नहीं देखना, अभी बस हमें ये पता होना चाहिए कि कौन सी डिसीज़ किससे होती है, simple. Living organisms require at least 27 elements to which 15 are metal. Among these, those major, uh, quality quantities include. हमें कुछ मिनरल्स की रिक्वायरमेंट होती है हमारी बॉडी में, एक होते हैं मैक्रो और एक होते हैं माइक्रो। तो जब सबसे पहले हम मैक्रो की बात करते हैं, मैक्रो एलिमेंट्स कौन-कौन से चाहिए होते हैं? मैक्रो एलिमेंट्स हमें चाहिए होते हैं carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, calcium, potassium, phosphorus, potassium, sodium, magnesium और सल्फर, सल्फर, ठीक है, ये सारे चाहिए होते हैं। माइक्रो हमें कौन कौन से चाहिए होते हैं? माइक्रो वो होते हैं जो छोटी क्वांटिटीज़ के अंदर चाहिए होते हैं, कम क्वांटिटीज़ के अंदर हमें चाहिए होते हैं न्यूट्रिएंट्स। वो कौन कौन से होते हैं हमारे, वो चीज़ भी लिख लो। वो होते हैं iron, Fe, manganese, manganese, zinc, Z N, copper, C U, iodine, iodine पूरा लिख देती हूँ, iodine, cobalt, molybdenum, M B, molybdenum, selenium, chromium और सिलिकॉन, ठीक है। ये सारे जो चाहिए होते हैं वो हमें थोड़े कम अमाउंट के अंदर चाहिए होते हैं, लेकिन माइक्रो जो होते हैं वो हमें बहुत ज़्यादा अमाउंट में चाहिए होते हैं हमारी बॉडी को। तो उसमें कौन है? कार्बन है, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, कैल्शियम है, फॉस्फोरस है, पोटेशियम है, सोडियम है, मैग्नीशियम और सल्फर है, ठीक है। ये सारे जो, अ, एलिमेंट्स हैं वो हमें बहुत ज़्यादा मैक्रो अमाउंट में चाहिए होते हैं। तो हमसे पूछा गया है कि इनमें से कौन से हैं, तो आप देख लो कौन कौन से हैं। तो यहाँ पे देखो पोटेशियम, मैग्नीशियम, मॉलिबिडनम, मॉलिबिडनम तो उसमें था, मॉलिबिडनम किसके अंदर है? माइक्रो में, और हमें क्या चाहिए? मैक्रो वाले चाहिए। तो ये मॉलिबिडनम और ये तो नहीं होगा ऑप्शन। फिर यहाँ पे देखो potassium, sodium, magnesium and calcium ये सारे हैं, तो ये आंसर हो जाएगा इसका ये। और यहाँ पे देखो मैग्नीज, ये भी माइक्रो में है और ये भी माइक्रो में है, तो ये भी कैंसिल हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा? मैग्नीशियम। तो इसका आंसर क्या होगा हमारे पास? Option C. नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? मैच लिस्ट वन और लिस्ट टू को हमें मैच करना है। विटामिन, एंजाइम्स, हार्मोन और प्रोटीन, इनमें से कौन कौन सा है और वो। अब देखो सबसे पहले विटामिन की बात करते हैं, तो विटामिन हमें देखना है, हार्मोन देखना है और प्रोटीन देखना है और एंजाइम देखना है। तो प्रोटीन कौन सा होगा? प्रोटीन जो है ना वो कैरेटिन होती है, बालों के अंदर जो चाहिए होता है वो कैरेटिन बोलते हैं ना, कैरेटिन ट्रीटमेंट करवाया है, तो वो प्रोटीन जो है वो, वो क्या हो जाएगा हमारे पास? कैरेटिन, ठीक है। हार्मोन के अंदर प्रोजेस्टेरोन, ये वाली, ये वाला हो जाएगा।
ठीक है, ये फीमेल सेक्स हार्मोन होता है, कलर चेंज करके लिख देती हूँ, female sex hormone, sex hormone होता है। कैरेटीन क्या होता है? स्ट्रक्चरल प्रोटीन होता है, स्ट्रक्चरल प्रोटीन होता है, ठीक है। और कैरेट से विटामिन कौन है? कैरो कार्टो कैरोटीन, ये वाला जो होता है ना, ये कैरेट में होता है, पता होगा आपको, आंखों के लिए तेज होता है, विटामिन नहीं बोलते हैं इसके अंदर, ठीक है। और फिर एंजाइम्स कौन बच गया? पेप्सिन। ये क्या करता है? ये ब्रेक करता है, break down, break down protein into amino acid, protein into amino acid, ठीक है, अमीनो एसिड के अंदर ब्रेक डाउन करता है। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये मैच कर लेना आप जो भी आंसर होगा। नेक्स्ट देखो, ये सारे मार्क्स हैं ना, मैंने क्वेश्चन सॉल्व कर रखे थे तो उसी के हैं। Biologist have so far known, found and identified a large number of the species in the plant and animal kingdom. In the term of number the largest found and identified so far is from among the. अच्छा, ये तो ना इसका आंसर इंसेक्ट्स है। जो अपन है ना, अपन टेबल पढ़ते हैं ना, क्लासिफिकेशंस पढ़े थे, तो ये पूछा गया है कि सबसे ज़्यादा प्लांट और स्पीशीज़ में सबसे ज़्यादा किसकी पाई जाती है, स्पीशीज़ पाई जाती है, तो इसका आंसर है इंसेक्ट्स की। इंसेक्ट्स अभी तक सबसे ज़्यादा डिस्कवर है और ऐसा कहा जाता है कि इनका जो पोर्शन है ना इंसेक्ट्स का, वो फोर्टी परसेंट ऑफ बायोडाइवर्सिटी है। टोटल एनिमल्स के ये सेवेंटी परसेंट है, फोर्टी बोल रही हूँ, लिख रही हूँ सेवेंटी, तो यहाँ पे सेवेंटी परसेंट जो है ना वो इनकी टोटल स्ट्रेंथ है, ठीक है, और बहुत ज़्यादा। और प्लांट्स और एनिमल्स के लिए तो क्या बोलते हैं, टू प्लांट्स के तो ऐसे बोलते हैं कि टू दो लाख सत्तर हज़ार, दो लाख सत्तर हज़ार अभी तक डिस्कवर करें। फंजाई के लिए ऐसा बोला जाता है कि फंजाई ये अभी तक तो सिर्फ सेवेंटी टू थाउजेंड ही अप्रॉक्सीमेटली इन्होंने डिस्कवर करे, लेकिन जो इंसेक्ट्स है ना, इंसेक्ट्स का नंबर बहुत ज़्यादा है अप्रॉक्सीमेटली उस टाइम पर ये इतना था, अभी तो पता नहीं और भी बढ़ गया होगा या फिर कम हो गया होगा, पता नहीं, ठीक है, अप्रॉक्सीमेटली इतना है, तो समझ लो सबसे ज़्यादा इंसेक्ट्स डिस्कवर हैं अभी तक। It is possible to produce seedless tomato fruits, ये बोला गया है कि सीडलेस टमाटो यानी टमाटर को बिना उसके बीज के क्या बनाया जा, उगाया जा सकता है, प्रोड्यूस करा जा सकता है, तो उसका आंसर है यस, क्योंकि spraying hormones on the flowers, दो टाइप के हार्मोन्स होते हैं जो प्लांट्स की ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, अगर आप उनको उनको स्प्रे कर दोगे तो आप उसको ग्रो करते कर सकते हो। मैं लिख देती हूँ यहाँ पे ऑक्सिन, जैसे कि आई ए ए और आई बी ए नाम के इनके ना टाइप्स होते हैं, फिर रिलेंस ये होते हैं, तो ये फर्स्ट और ये सेकंड, ये दो टाइप के हार्मोन्स होते हैं, तो उसका आंसर क्या हो जाएगा सी। अब देखते हैं which one of the following are associated with diabetic diabetes mellitus a common disease in adult. ऐसी जो अडल्ट्स के अंदर डायबिटीज़ वगैरह होती है उससे कौन सी चीज़ रिलेटेड है? Higher sugar level in blood होता है और लोअर इंसुलिन लेवल होता है, इसका आंसर वन और थ्री है। डायबिटीज़ जिसको भी होता है आप लोगों को ये पता होगा कि वहाँ पे जो इंसुलिन होता है वो कम होने लग जाता है। अब इंसुलिन होता क्या है?
इंसुलिन की डेफिशिएंसी है ना, इसमें क्या होता है कि शुगर का जो लेवल होता है वो इंक्रीज हो जाता है। मैं अब इसको पूरा समझाऊं इंसुलिन का। जो इंसुलिन होता है ना, इसका मेजर रोल क्या होता है, मेजर रोल होता है इसका to regulate the, to regulate, regulate, regulate the level of glucose in blood, level of glucose in blood. और इससे क्या होता है, शुगर का जो लेवल होता है वो कंट्रोल रहता है। लेकिन क्या होता है, जब इसकी डेफिशिएंसी हो जाती है ना, तो शुगर का लेवल इंक्रीज हो जाता है और वो अपनी बॉडी से पास आउट होता है यूरिन के फॉर्म में, और इसलिए हमें बहुत ज़्यादा प्यास लगती है। और यहाँ पे क्या हो जाता है, जो सेल होता है ना वो यूटिलाइज नहीं कर पाता ग्लूकोज को और कार्बोहाइड्रेट्स को फॉर एनर्जी के लिए, इसलिए ना उन लोगों को बहुत प्रॉब्लम होने लग जाती है। तो कार्बोहाइड्रेट्स देखो, इंसुलिन क्या करता है, ग्लूकोज के लेवल को रेगुलेट कर रहा है अपने ब्लड के अंदर। और वहाँ पे है ना, जब इंसुलिन लोअर हो जाता है, जो इंसुलिन का जो लेवल है वो लोअर हो जाता है, तो वो क्या कर रहा है, रेगुलेट नहीं कर पा रहा है ग्लूकोज को, तो इसलिए क्या हुआ कि शुगर का लेवल बढ़ गया। अब शुगर का लेवल बढ़ गया तो उससे वो डायरेक्टली हमारे यूरिन से पास हो जाती है। लेकिन, लेकिन अगर, और इस कारण से क्या होता है कि जो सेल होता है ना वो यूटिलाइज ही नहीं कर पा रहा, क्योंकि एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए क्या चाहिए, ग्लूकोज चाहिए ना, तो ग्लूकोज को और कार्बोहाइड्रेट्स को वो क्या कर नहीं पा रहा, वो यूटिलाइज नहीं कर पा रहा अपने अंदर, ठीक है। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, consider the following statement. AIDS, AIDS कैसे ट्रांसफर होता है इसके लिए बात करी गई है। बाय सेक्सुअल इंटरकोर्स, ये सबको पता है, ब्लड ट्रांसफ्यूशन ये पता है, by mosquito and other blood sucking insect, ये चीज़ रॉन्ग है, और द अक्रॉस द प्लेसेंटिया ये भी सही है। अब देखो इस चीज़ का आंसर थर्ड क्यों नहीं है वो मैं बता देती हूँ। थर्ड इसमें भी ऑप्शन आ रहा है, ये भी आ रहा है, आंसर डायरेक्टली फोर्थ भी हो जाएगा। अब इस चीज़ को समझो, मॉस्किटो के अंदर क्या होता है कि ना, एड्स एच आई वी वायरस होता है, तो वायरस को एक होस्ट सेल चाहिए होता है उसको होल्ड करने के लिए, उसको रिप्रोड्यूस करने के लिए। तो जो मॉस्किटोज होते हैं ना उनकी अंदर एब्सेंस होती है टी सेल की, एब्सेंस होने के कारण क्या होता है वो रिप्रोड्यूस नहीं कर पाते, तो इसलिए वो पास नहीं हो पाता टी सेल्स की। ह्यूमन में जो टी सेल्स होता है ना वो उनमें नहीं होता, तो इसलिए वो क्या होता है कि वो रिप्लिकेट नहीं हो पाता। तो एड्स जो होता है वो सिर्फ दो तरीके से फैलता है, वन टू और फोर, तो दो नहीं तीन तरीके से इसमें आंसर में। Which of the following would lead to the malnutrition, over nutrition, under nutrition, imbalance of nutrition. इसका आंसर एकदम तीनों ही सही है। बैलेंस डाइट अपन ने पढ़ी थी सिक्स क्लास में, पढ़ लेते हैं बैलेंस डाइट क्या होती है, जिसमें सारे प्रोटीन, मिनरल्स, कार्बोहाइड्रेट्स वगैरह जितने भी होते हैं, विटामिन्स होने चाहिए, वो सारे एक अप्रोप्रिएट प्रपोर्शन के अंदर होने चाहिए। ओवर न्यूट्रिशन हम ज़्यादा खाने लग जाएं, अंडर न्यूट्रिशन कम खाने लग जाएं, इम्बैलेंस मतलब कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा ले लें लेकिन हम प्रोटीन और मिनरल्स ना लें, तो ये तीनों ही गलत है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, one two three. People drinking water from shallow handpump are likely to suffer from of All of the following disease except, किससे नहीं होगा? फ्लोरोसिस से नहीं होगा। आ, उनको क्या बोला गया? सफ़र करेंगे वो डिसीज से, लेकिन एक्सेप्ट फ्लोरोसिस। फ्लोरोसिस यानी फ्लोरीन जो होता है, फ्लोरीन जो होता है पानी के अंदर, उससे बोला है। अब देखो ये शैलो हैंडपम्प से वो पानी ले रहे हैं। शैलो हैंडपम्प जो नॉर्मली फ्लोरोसिस जो होती है ना, वो excess of, excess of fluorine, fluoride या फिर फ्लोरीन इन ड्रिंकिंग वाटर होती है, उससे ये डिसीज़ होती है, ठीक है। दांत एकदम पीले से होने लग जाते हैं, डैमेज होने लग जाते हैं, तो उस चीज़ को बोलते हैं। अब क्लोरल, कॉलेरा, टाइफाइड और जॉइंडिस, ये तीनों ही तीनों क्या होते हैं? गंदे पानी से पीने से होते हैं। और यहाँ पे क्या होता है, मैं सबके बारे में लिख देती हूँ थोड़ा सा कि आपको थोड़ा सा ध्यान रहे, और ये आपको खुद को पढ़ना भी है। Intestinal infection, infection caused by bacteria, bacteria कौन सा होता है वो भी लिख रही हूँ। बैक्टीरिया होता है वाइब्रो कॉलेरिया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखो टाइफाइड, टाइफाइड की बात करेंगे तो टाइफाइड क्या होता है? टाइफाइड में टी लिख रही हूँ बस मैं। टाइफाइड जो वो ही खराब पानी पीते हो आप, इससे होता है। और ये किससे होता है? सेलमोनिला टाइफी। और जॉइंडिस, जॉइंडिस किससे होता है? जॉइंडिस होता है जब वाटर जो होता है ना वो हेपेटाइटिस वायरस से, हेपेटाइटिस वायरस से कंटामिनेटेड हो जाए ना, उसको पीने से होता है। सब कुछ पीला होने लग जाता है, आपके नाखून पीले हो जाते हैं, आईज एकदम पीली होने लग जाती है, ठीक है। और ये तो इनिशियल स्टेज होते हैं। देखें कैसे जाते हैं कि अगर आपके नाखून पीले हो रहे हैं, आपकी आंखें भी पीली हो रही है, ब्लड में ब्लड की कमी हो रही है, तो वहाँ पे क्या चीज़ हो रही है? जॉइंडिस हो, जॉइंडिस के लक्षण मिलते हैं। अब ये सारी चीज़ें बता दी है तो इसको देख लेना। प्लस वाटर, वाटर के अंदर हेपेटाइटिस वायरस हो जाए तो। नेक्स्ट वाला देखो, beside protein and carbohydrates other elements of the nutrition value found in the milk. Milk में क्या क्या न्यूट्रिशनल वैल्यू पाई जाती है मैं आपको बता देती हूँ। जो मिल्क होता है ना उसको कंप्लीट फूड कहा जाता है, कंप्लीट फूड कहा जाता है। एक और चीज़ मैं आपको बताती हूँ, नॉर्मली अगर आप देखोगे पंजाब और हरियाणा के साइड के जो लोग होते हैं ना वो मिल्क, स्पेशली हरियाणा, हरियाणा में जो लोग होते हैं ना वो मिल्क का कंजप्शन बहुत ज़्यादा करते हैं। और आपने देखा होगा कि इनकी हाइट वगैरह भी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, वहाँ पे गर्ल्स की, बॉयज़ की, सबकी हाइट वगैरह भी अच्छी होती है, हेल्थ भी नॉर्मली, नॉर्मली अच्छी होती है। क्यों अच्छी होती है? क्योंकि वहाँ पे मिल्क का, मिल्क प्रोडक्ट्स का कंजप्शन बहुत ज़्यादा है और इसलिए उसे कंप्लीट फूड क्यों कहा जाता है। अब देखो यहाँ पर मैं ये, ये बता देती हूँ कि इसमें क्या क्या होता है मिल्क में बेसिकली। और जो भी बच्चे मिल्क नहीं पीते हैं प्लीज़ उसको कंज्यूम करना शुरू करो, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स वगैरह होते हैं जो अपन को अपनी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। देखो इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट्स होता है, हाइड्रेट्स होता है, ठीक है। प्रोटीन होता है, प्रोटीन होता है जो कि थ्री से फोर परसेंट होता है और जो कि कौन सा टाइप का होता है, सीसिन। कार्बोहाइड्रेट्स ये लैक्टोज वाला होता है मेनली। फिर प्रोटीन होता है, फैट्स होता है इसमें, फैट्स 3.5 से 6 परसेंट। विटामिन होते हैं, विटामिन अब कौन कौन से होते हैं देखना, ए होता है, डी होता है, ई होता है, के होता है, बी वन होता है, बी टू होता है, बी सिक्स होता है और बी ट्वेल्व होता है, ठीक है। और उसके बाद विटामिन मिनरल्स कौन कौन से होते हैं, मिनरल्स भी लिखवा देती हूँ। मिनरल्स होते हैं पोटेशियम, के, कैल्शियम जो कि 67 परसेंट होता है, कैल्शियम बोलते हैं, क्लोरीन होता है सी एल, क्लोरीन होता है, फॉस्फोरस होता है, सोडियम होता है, एन ए, सल्फर होता है, मैग्नीशियम होता है, मैग्नीशियम होता है 35 परसेंट और आयरन होता है एफ ई, ठीक है। इतने सारे मिनरल्स होते हैं, इतने सारे विटामिन होते हैं ए डी ई के, ठीक है। इसलिए इसको क्या कहा जाता है, कंप्लीट फूड कहा जाता है। तो ये चीज़ ध्यान रखना। मिल्क के अंदर वाटर होता है 95 परसेंट, कार्बोहाइड्रेट्स होता है, प्रोटीन होता है, फैट्स होता है, विटामिन में होता है A D E K B one B two B six और बी ट्वेल्व। मिनरल्स के अंदर होता है potassium, calcium, chlorine, phosphorus, sodium, sulphur, magnesium और आयरन, ये सारे मिनरल्स होते हैं। तो और वैसे आजकल तो हरियाणा वगैरह देखो एक प्रॉब्लम, एक ये भी रीज़न है कि वहाँ पे जो प्योर प्योरिटी ज़्यादा होगी नॉर्मली, लेकिन अगर आप नॉर्मली सिटीज़ वगैरह एरिया के अंदर आओगे तो वहाँ पे प्योर मिल्क नहीं मिलता, लेकिन फिर भी मिलता तो है, तो थोड़ा बहुत ही कंज्यूम कर पाओगे, लेकिन उस चीज़ को मिनरल्स वगैरह उसमें थोड़े बहुत ही मिलेंगे, लेकिन मिलेंगे तो सही। इसलिए मिल्क प्रोडक्ट्स या फिर डेयरी प्रोडक्ट यूज़ करा करो। अब जो लोग वीगन हैं वो बोलेंगे कि नहीं करना चाहिए, उनके अलग, अलग रीजन्स हैं, बट सबके अपने अपने अलग रीजन्स हैं, ठीक है। Match list one psychological process with list two cell organelles and select the correct answer using the code given below. देखो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा लिख भी रखा है क्योंकि ये सॉल्व था, तो अब यहाँ पे इसको चेक कर लेते हैं। हमें क्या करना है, लिस्ट को चेक करना है। सबसे पहले देखो फोटोसिंथेसिस, ये साइक्लो, ये फिजियोलॉजिकल प्रोसेस दे रखी है और सेल ऑर्गेनल्स दे रखे हैं कि ये कहाँ कहाँ पे होता है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या होती है, बाउंड्री होती है किसकी, सेल की और उसके एनवायरनमेंट की। तो ये क्या काम करता है, मिनरल को अपटेक करने का काम करता है, मिनरल्स को लेने का काम करता है। तो ये आंसर ये हो जाएगा। फिर उसके बाद क्लोरोप्लास्ट की बात करते हैं, तो क्लोरोप्लास्ट क्या होता है, स्मॉल ऑर्गेनल्स हो जाए तो प्लांट सेल के अंदर और अलगी के अंदर होते हैं, वो किसमें हेल्प करेंगे, अब्जॉर्ब करते हैं लाइट को, सनलाइट को, तो किसमें हेल्प करेंगे, फोटोसिंथेसिस में। और फिर आता है हमारे पास माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया क्या होता है, माइटोकॉन्ड्रिया पावर जनरेटर होता है, पावर हाउस बोलते हैं उसको। और वो क्या करता है, कन्वर्ट करता है ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स को एटीपी के अंदर। तो ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स को एटीपी के अंदर, तो माइटोकॉन्ड्रिया को होना चाहिए मेरे हिसाब से रिस्पिरेशन, क्योंकि ये क्या कर रहा है, ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स जो है उसको कन्वर्ट कर रहा है ना, तो ये चीज़ हो जाएगा। और राइबोसोम्स क्या होता है, प्रोटीन सिंथेसिस होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आरएनए मॉलिक्यूल्स होते हैं जो कि एसोसिएट होते हैं प्रोटीन के अंदर, किसमें? साइटोप्लाज्मा में, और वो किस काम में आते हैं? प्रोटीन के सिंथेसिस में। तो ये इसका आंसर हो जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया का रेस्पिरेशन हो जाएगा, और ये क्लोरोप्लास्ट का फोटोसिंथेसिस हो जाएगा, और प्लाज्मा मेम्ब्रेन का मिनरल अपटेक हो जाएगा। अब नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, which one of the following is a modified stem. इसका आंसर है स्वीट पटैटो। ये जो स्वीट पटैटो है ना, ये मॉडिफाइड रूट है, ठीक है, मॉडिफाइड रूट है, रूट। अब एक और चीज़ बताती हूँ, ये जब मैं पढ़ाती थी ना, तब मैं बच्चों को जब क्वेश्चंस कराती थी तब मैंने बताया था कि पटाटो जो होता है वो स्टैम होता है, तो लोग मुझ पर आश्चर्य करते थे, शायद अनियन भी स्टैम होता है। क्यों होते हैं? क्योंकि देखो पटैटो का अगर आपने देखा होगा ना तो उसमें से बर्ड्स निकलने लग जाते हैं, ब्रांचेस निकलने लग जाती है। साइंटिफिक अपन नॉर्मल लैंग्वेज के अंदर चीज़ों को अलग से तरीके से यूज़ करते हैं, लेकिन साइंटिफिक उनका क्लासिफिकेशन हमेशा अलग होता है, मोस्टली अलग होता है। जैसे बैंगन है, बैंगन अपन क्या बोलते हैं, वो वेजिटेबल है, उसको ना इंग्लिश के अंदर कहा जाता है एग प्लांट। इस एग प्लांट को वो फ्रूट मानते हैं, एग प्लांट को फ्रूट में कंसीडर करा जाता है। क्यों कंसीडर करा जाता है? उसके उन्होंने अपने अलग रीजंस दे रखे हैं। फ्लावर से निकलता है, वो ऐसे लंबा होता है, उसकी ये कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। तो जो बैंगन है ना, साइंटिफिक लैंग्वेज में वो फ्रूट है, फ्रूट की कैटेगरी में रखा जाता है। ऐसे ही पटाटो जो है ना वो मॉडिफाइड स्टैम है, क्योंकि उसके बर्ड्स निकलते हैं, वो रूट के अंदर होता है, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ये चीज़ हो जाएगी कैरेट और स्वीट पोटैटो, ये तो मॉडिफाइड रूट होती है। और कोकोनट, कोकोनट तो एक फ्रूट है जिसका नाम होता है, जिसको एक इस नाम से भी बोले जा बोलते हैं ड्रूप से, क्योंकि इसके अंदर क्या होता है, stony, S T stony fruit, fruit, क्योंकि ये क्या होता है, एक कवर, कोकोनट जो होता है, नारियल क्या होता है, कवर के अंदर होता है, ब्राउन कलर के कवर के अंदर होता है, इसलिए इसको बोलते हैं स्टोनी फ्रूट। पटाटो हो गया हमारे पास मॉडिफाइड स्टैम, और कैरेट और स्वीट पटाटो हो गया हमारे पास मॉडिफाइड रूट। अब देखो यहाँ पे fat present below the skin surface in our body act as a barrier. जब जो फैट होता है ना हमारी बॉडी के अंदर जो प्रेजेंट होता है अपनी स्किन के अंदर, वो क्या करता है, loss of heat from the body. इस चीज़ के लिए अगेंस्ट, मतलब जो अपनी बॉडी की हीट है ना वो निकलने से रोकने के लिए क्या होता है, किसका क्या कौन काम करता है, फैट कम करता है। तो नॉर्मली देखो अगर है ना किसी को बहुत ज़्यादा फैट होगा या फिर जो बहुत ज़्यादा मोटा होगा ना, उसको जनरली पसीना बहुत लेट आएगा, क्योंकि जो जब भी आप एक्सरसाइज करोगे तो बहुत ज़्यादा, जो बहुत पतला है नॉर्मली अगर वो थोड़ा सा रन करके आएगा तो उसको पसीना आने लग जाएगा। वैसे हर जो स्वेट ग्लैंड होती है वो सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होती है, लेकिन फिर भी अगर आप देखोगे कि तो जिसकी जिसके बहुत ज़्यादा फैट है ना तो उसकी स्किन बहुत ज़्यादा मोटी है, मोटी होने के कारण जो उसकी हीट है ना वो निकल नहीं पा रही बॉडी से बाहर, इसलिए जो स्वेट है मतलब जो पसीना है वो इतना जल्दी नहीं निकलता। तो जो फैट का काम होता है ना बेसिकली वो लॉस ऑफ द हीट को प्रिवेंट करने के लिए यूज़ करा जाता है। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, which one of the following professionals are more likely to run the risk of the permanent change in the cell DNA. Cell DNA के अंदर म्यूटेशन पे एक वुल्वरीन मूवी थी, ठीक है, म्यूटेशन हो जाता है, उसकी बहुत सारी सीरीज भी आई थी, ठीक है। अब यहाँ पे देखो डीएनए के अंदर म्यूटेशन हो जाना, तो research using researchers using carbon fourteen isotope, x-ray technicians, coal miners, dyers and painters. इसमें से ऐसा पूछा गया है कि कौन सी आ, से आपकी म्यूटेशन होने के चांसेस रहते हैं। देखो डायर्स और पेंटर्स से ना डिसीज़ हो सकती है, मतलब जैसे सिलिकॉन वगैरह को यूज़ करते हैं तो सिलिकोसिस हो सकती है। पेंटर से लेड जो पेंट्स होते हैं उसके अंदर लेड होता है तो वो अपनी स्किन मतलब स्किन के लिए थोड़ा सा हार्मफुल हो सकता है, अपनी लंग्स के लिए हार्मफुल हो सकता है अगर आप उसको कंज्यूम कर लेते हो तो। लेकिन इससे म्यूटेशन नहीं होगा आपके डीएनए के अंदर। तो फोर्थ ऑप्शन नहीं है, तो फोर्थ नहीं है तो ये वाला गया, ये वाला गया। अब देखो x ray using researchers using carbon fourteen isotope, carbon जो फोर्टीन आइसोटोप्स को अगर आप यूज़ करोगे तो ये होगा। एक्सरे के टेक्नीशियंस, एक्सरे जो होता है ना वो क्या करता है, डैमेज करता है सेल और टिश्यूज़ को, तो ये भी सही है। और कोल माइनर्स जो को-, कोयले के अंदर काम कर रहे हैं वहाँ पे भी ये चीज़ होती है। तो रिसर्चर्स ने तीनों चीज़ों को ही माना है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी। बस फोर्थ को हटाओगे ना तो टू तो है नहीं, टू के अलावा कोल माइनर्स और इन सब के भी डीएनए में चेंज हो सकता है। रिसेंटली ये चीज़ बात कही गई है कि जो कोल माइनर्स वगैरह होते हैं ना वो भी रेडिएशंस के एक्सपोजर, जो देखो कार्बन फोर्टीन आइसोटोप है, रेडिएशंस निकल रही है, तो आप रेडिएशंस के एक्सपोजर में जब भी आओगे तो आपकी म्यूटेशन होना डीएनए में हो सकता है, आपके सेल के अंदर चेंज आ सकता है। तो इसलिए वन भी है, टू भी है और थ्री भी है, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which one of the following is not a essential micronutrients for plant. Micronutrients अभी अपन ने किसके देखे थे, ह्यूमन बॉडी के देखे थे, लिविंग ऑर्गेनिज्म के देखे थे, माइक्रो और मैक्रो। इसके माइक्रो न्यूट्रिएंट्स देखते हैं तो जो इसके माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो जो स्मॉल क्वांटिटी के अंदर चाहिए। अब वो कौन कौन से न्यूट्रिएंट चाहिए देख लो, F E, F iron, F E बोल रहे हैं, iron, magnesium, boron, copper, zinc, molybdenum और क्लोरीन, ये सारे चाहिए होते हैं, और निकल, ठीक है। ये सारे के सारे हमें क्या चाहिए होते हैं, ये हमारी बॉडी के अंदर ज़रूरी होते हैं। बोरोन हो गया, आयरन हो गया, मैग्नीशियम हो गया, कॉपर हो गया, जिंक हो गया, मॉलिब्डेनम हो गया, क्लोरीन हो गया और निकल हो गया। तो ये सारे चाहिए होते हैं माइक्रो न्यूट्रिएंट्स प्लांट्स को। लेकिन मैक्रो और माइक्रो एनवायरनमेंट का क्वेश्चन है, ये याद कर लेना कौन कौन से मैक्रो हैं और कौन कौन से माइक्रो मैक्रो और माइक्रो हैं, मैंने स्टार लगा दिया है, ठीक है। अभी लिख लो जब ये क्वेश्चन देख रहे हो। अब देखो यहाँ पे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स पूछा गया है प्लांट्स में। अब एक और चीज़ बता दी हूँ, जो सोडियम है ना, सोडियम माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की तरह ही होता है, लेकिन, लेकिन ये ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। ये सिर्फ है ना हेलोफाइट प्लांट्स जो होते हैं, हेलोफाइट्स कौन से होते हैं, जो सॉल्ट में होते हैं, सॉल्टी वाटर के अंदर होते हैं, जो सॉल्ट वाटर के अंदर सर्वाइव करने वाले प्लांट्स होते हैं हेलोफाइट्स, उन प्लांट्स के लिए सोडियम की ज़रूरत, ज़रूरत होती है as a micro nutrients. Normally उसकी ज़रूरत नहीं होती, ठीक है। तो इसलिए ये वाले सारे याद रख के आना, याद रख के आना नहीं मतलब याद रखना, ठीक है। तो यहीं पर हमारे 96 के सारे क्वेश्चंस खत्म होते हैं, फिर आगे मिलेंगे। Thank you and have a nice day.